आयोध्या में प्रगुश्री राम का भवे मंदिर बन रहा है तो राम भक्तों को मानो मन मांगी मुराद मिल गई है बाय शनुरी को अपने भवे मंदिर में राम रला विराशमान हो जाएंगे तो राम भक्तों का आयोध्या में आबा गमन और बढ़ जाएगा अब जब बड़े संख्या में राम भक्त आयोध्या पहुंच रहे हैं और उसे अधिक पहुंचने वाले हैं तो आयोध्या में शिरीराम से जुड़े सामानों का बाजार सच गिया है क्योंकि हर राम भक्त आपने आरादे की घर से कुछ न कुछ उनकी निशाने लेकर जाना जाता है इसलिए सबसेधिक दिखरी श्रीराम और उनके भक्त हनुमान के जंडों की हो रही है तो कुछ यही हाल श्रीराम के भवे मंदर की मौडल का भी है आयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा के तयारी जोरों पर है तो श्रीराम से जुड़े प्रतीकों का बाजार भी क्योंकि राम भग जब अपने आरादे की घर आते हैं तो उनसे जुड़ी कुछ न कुछ निश्रानिया अपने साथ ले जाते हैं और इसी में प्रभु श्रीराम और उनकी भक्त हनुमान की ध्वच पताका भी है श्रीराम और हनुमान पताका के अलावा आयोध्या में श्र अलागलक साइस और अलागलक कीमतों के हैं भक्त के लिए तो बड़े और छोटे मॉडल और उसकी कीमत माइने नहीं रखती माइने रखती है उसकी अपने आराधिके प्रती अगाज श्रद्धा इस वक्त आयुद्धा के नए घाल पर मौझूद हूँ और जिस तरह से देखने को भी लगाए अध्धा को दुलहन के तरह सजाया जा रहा है समारा जा रहा है क्योंकि बाद्ध को प्रभू श्राम जी के रिप्राण परसिश्टा का कारिक्राम रखा गया है जिसमें देश के परधान मंतरी मोदी जी द्वारा इसका उद्घाटन किया जाएगा परभू श्राम जी को यहां पर विराजमांद किया जाएगा और लाखों की संक्या में लोग यहां पर मौझूद रहेंगे और सबसे बड़ी बड़ी बात मैं बताना चाहूंगा कि तीस तारीक को भी अद्यश्य परधान मंतरी नरेंद मोदी जी का आगमन है जो कि शीराम एरपोर्ट का उद्घाटन करेंगे और कम से कम यहां पर जितने भी लोग हैं वो बड़ी बड़ी संक्या में लोग यहां मौझूद होंगे इस कारिकम में अभाती जंता पालड़ी के सारी कार करता पत्यकरियों ने बिल्कूल कमरकस रखी है तीस तारीकों कारिकम को ले कर यहां पर काफी उस्तुकता देखी जा रही है क्योंकि देखिए आयुद्धा को विकास की और बहुत तेजी से ले जा जा रहा है सड़कों पर आप देख रहे हैं कि किस तरह से निर्माण कर्ण हो सब्सक्राइब HP Um इसमें देश मिदेश से भी लोगों को बिलाया जा चुका है और अयुद्ध्या में आप एक अलगी महल देखने को मिलेगा यहाँ पर क्योंकि वो दिन बहुत ही खास माना जा रहा है क्योंकि काफिस समय से यह मामला कोट में विचारा दीन था जब यह मामला राम जेनम भूमी पश्च में आया और इसके बाद फिर इसके सर्कार उतंर प्रड्डिस में राहा है और योगी अदित्नाजी ने यहां कि कमान को समाला है तो दीपालिए को एक अलगी दिपोस्तों का महल दिया गया है और जो दिए सजाने के काम है लगातार यहां पर लाखों की संक्या में दिए सजाए है कि किस तरह से कारिकरम कैसा होगा किस तरह की भवता होगी वो धीरे धीरे नजर आ रही है आयुद्या में विकास्त कार बहुत तेजी से हो रहा है एरपोर्ट का कार है रोडवेज का कार हो पर वहां भाग भी अपनी एगा बिल्कुल तायनात है अपने कार को को पूरा कर रहा है गर बताने हो रहें नकर निगम भी बिल्कुल अपने कार को कर रहा है और साफ सफाई को ले कर क्याई सलकों पर जिस तरह से निर्माल का रहे था अब सलकों को भी साफ सुत्रा किया जा रहा है तो अब बाइस तारीक का सभी को है बली बेसभी जंदिदार और इस वक्त आयुद्या वह भजन से बिल्कुल मंत्र मुग्ध है कि सजा लो अपने गुल्षन को पभू शिराम जी आए लोग बिल्कुल यहां पर उस्तूख हैं और काम में तेजी ला रहे जगा जगा रामाइड के कारक्रम चल रहे हैं और जगा जगा रामाइड के द्वारा सभी को राम मैं का एक संदेश दिया जा रहा है आयुद्या फाइदाबास से तुफाइल अहमर